Hello and namaskar to my dear friends of C B S E schools. मैं आपका CBSE दोस्त इस वीडियो में कुछ नए सीबीएसई अपडेट लेकर के आया हूं। तो इस चैनल पे आपको वीकली अपडेट यहां मिलेगा, अपडेट देता रहूंगा कि क्या क्या चीजें यहाँ पे आती है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट जो अपडेट है वो है OASIS update के बारे में, ताकि ये मैसेज जो है आपको सीबीएसई की वेबसाइट पे सर्कुलर नहीं मिलेगा, या अगर है तो आपको इजीली वो नहीं मिल पाएगा, क्योंकि ये पर्सनली प्रिंसिपल को ईमेल किया जाता है। तो अगर आप प्रिंसिपल है और आपके पास सीबीएसई शिक्षा वाला आईडी है तो उसके ऊपर ये ईमेल आया होगा। तो यहाँ के कुछ हाईलाइट्स मैं आपको यहाँ बता दूंगा। सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले यहाँ पे उन्होंने इस हाईलाइट में लिखा है टीचर रिलीविंग वर्क। तो प्रैक्टिकल वर्क और इवेल्यूशन वर्क के लिए कभी कभी टीचर्स को रिलीव नहीं किया जाता है, उनको छोटी क्लासेस दी जाती है, तो उस वजह से वो वर्कलोड की वजह से बहुत सारे टीचर्स को यहाँ पे रिलीविंग नहीं दी जाती और रिलीव नहीं किया जाता, तो वहां पे प्रैक्टिकल में कुछ प्रॉब्लम आती है। तो इन्होंने लिखा है कि C B S E is taking serious notes, मतलब इसको सीरियसली ले रही है सीबीएसई अब। दूसरा पॉइंट यहाँ पे है section class taught in OASIS. तो OASIS का जो डेटा अपडेट किया है उसमें जहां पे जो टीचर्स पढ़ाते हैं उनके क्लास वहां पे रॉन्गली अपडेट किए हैं। मतलब कि मैं मानो क्लास सेवन टू ट्वेल्व पढ़ाता हूं तो मेरा वहां पे सेवन टू ट्वेल्व नहीं डाल के कुछ और डाला है, तो ऐसे ही क्लास टॉट में कुछ इंफॉर्मेशन गलत भरी जाती है। तो इसके ऊपर भी सीबीएसई अभी कुछ देख रहा है और इसको भी सीरियसली देख रहा है, ऐसा सीबीएसई के इस लेटर में लिखा हुआ था। सेकंड यहाँ पे OASIS लेटर में जो थर्ड पॉइंट है वो थर्ड पॉइंट ये है कि प्यूपल टीचर्स रेशियो। तो बहुत सारे स्कूल्स में वन पॉइंट फाइव का रेशियो जो पर सेक्शन होना चाहिए वो नहीं है, नंबर ऑफ टीचर्स कम है और उसी से काम चला रहे हैं। तो इस पॉइंट को भी सीबीएसई सीरियसली देख रही है, तो ये भी इन्होंने यहाँ पे बताया है इस लेटर में। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे इस लेटर में बताया है कि जो लैक ऑफ मोबाइल नंबर, मतलब जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी टीचर्स का प्रोवाइड करना होता है वहां पे वो अच्छी तरीके से प्रोवाइड नहीं किए हैं, तो वहां पे प्रॉब्लम होती है। टीचर्स को वो कांटेक्ट नहीं कर पाते पर्सनली, या तो जो उनको कम्युनिकेट करना होता है सीबीएसई को डायरेक्टली टीचर्स को, वो नहीं होता है। तो ये यहाँ पे एक दिक्कत है। तो OASIS में ये अपडेट करिए, ऐसा उनका कहना है। इन सभी चीजों को सीबीएसई अभी देख रही है, सीरियसली देख रही है, ऐसा यहाँ पे नोट था, व्यूड सीरियसली ऐसा। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट है appointing teachers on contract not regular basis. बहुत सारे स्कूल्स टीचर्स को कॉन्ट्रैक्ट पे रखते हैं, रेगुलर बेसिस पे नहीं रखते हैं, बार बार रेजिग्नेशन आ जाता है और कहीं कुछ सैलरी की वजह होती है या कुछ और वजह होते होता है, तो ये सारी चीजें चलती हैं। तो इसको भी सीबीएसई अभी सीरियसली देख रही है। अब इसमें कितना देखेगी और कितना इंटरफियर करती है सीबीएसई वो तो आने वाले समय में ही पता चलेगा। अगर कुछ करती है तो यहाँ पे टीचर्स को फायदा होगा, ताकि कुछ मैनेजमेंट का जो है, प्रिंसिपल्स के जो रवैये होते हैं वो यहाँ पे कुछ कुछ चीजें मतलब आ, क्या कहने लायक नहीं होती। यहाँ पे मैं कहना नहीं चाहता, लेकिन वो कहने लायक नहीं होती है। तो इसलिए इसके ऊपर अगर सीबीएसई कुछ यहाँ पे आ, ऐसा कोई जारी करे या तो कोई रूल्स ऐसे बनाए जिससे टीचर्स को भी फायदा हो, तो इवेल्युएशन वर्क और प्रैक्टिकल वर्क अच्छा रहेगा। अदरवाइज काम देखिए, प्रिंसिपल को भी टीचर से लेना है, सीबीएसई को भी टीचर से लेना है, सभी को काम टीचर से लेना है और टीचर सबसे नीचे ऐसे दबा पड़ा है, ताकि मैनेजमेंट और ये और वो और इतना सारा चक्कर रहता है। कभी कभी टीचर्स तो सो भी नहीं पाते, इतना काम रहता है। और इस पेंडेमिक में तो आप सभी को पता है, जो टीचर्स है उनको पता होगा। तो हालांकि प्रिंसिपल के ऊपर भी प्रेशर रहता है, पर कभी कभी तो बहुत सारी चीजें ओवर हो जाती है। वहां पे कुछ ना कुछ किया तो जा सकता है, लेकिन सोचा नहीं जाता उसके ऊपर, और जैसे आया वैसे करिए। और सीबीएसई में भी कभी कभी ऐसा आ जाता है मामला, तो रातों रात कुछ करना पड़ता है, वो सारी चीजें चलती है। तो इन सभी को रिड्यूस करने के लिए शायद ये मैसेज हो या ना हो पता नहीं, पर ये मैं मेरा अपना जेन्युइन पॉइंट यहाँ पे बता रहा हूँ। चलिए देखते हैं next, word appearing in class ten twelve should be mention properly. और OASIS में जिनके बच्चे टेन ट्वेल्व का एग्जाम दे रहे हैं वो भी प्रॉपरली नहीं बताया जाता है, तो उसको भी प्रॉपरली यहाँ पे अपडेट करना पड़ेगा। Not providing teachers for subjects like I T four zero two one six five computer application zero four eight physical education. तो इन सभी सब्जेक्ट के टीचर्स ही नहीं होते और सब्जेक्ट वहां चलते हैं और वहां पे पूरा साल ऐसे जाता है बिना टीचर्स के। तो इनके भी टीचर्स अपॉइंट किए जाए, इसको भी सीबीएसई अभी सीरियसली देख रही है। तो ये कुछ पॉइंट्स हाईलाइट मैंने यहाँ किए हैं। अगर ये प्रॉपरली अपडेट नहीं हुआ तो क्या होगा, तो यहाँ पे कुछ चीजें सीबीएसई ने मेंशन की है। All the principals are directed to update teachers data in OASIS within schedule. C B S E will compare both the data, that is before updation and after updation. तो सीबीएसई यहाँ पे नजर रख रही है। In case it is observed that data has not been updated by the school, the following action would be initiated. तो यहाँ पे देखिए क्या क्या एक्शन लिया जाएगा, और ऐसा हुआ है खुद हमारे स्कूल में ही हम लोगों ने भी प्रीवियसली फाइन पे किया है। तो ऐसा हो सकता है अगर आपने वही कुछ नहीं देखा या तो आप अपडेट नहीं ले रहे हैं आ, तो आपको पता नहीं इसके बारे में, तो अभी से ओपन कर लीजिए OASIS और देख लीजिए क्या क्या चीजें वहां पे अपडेट करनी है। यहाँ पे क्लियरली लिखा है C B S E will take necessary action as per affiliation by law and examination by laws. Second point है, a personal penalty of rupees fifty thousand will be impose on the principal of the school. तो यहाँ पे प्रिंसिपल वर्ड यूज किया है, तो प्रिंसिपल के ऊपर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का यहाँ पे फाइन लगेगा अगर ये अपडेट नहीं हुआ तो। सो, ये आप देखिए, this may be treat as most urgent. तो ये सबसे पहला अपडेट था। तो यहाँ पे देख लीजिए जिस हिसाब से आपको अगर सर्कुलर मिला है, नहीं मिला है, नहीं मिला है तो भी दस तारीख तक देख लीजिए, आप दस तारीख तक अपडेट कर दीजिए जो जो अपडेट उसमें आ रहा है।
अगर आपको अपडेट करने में कोई दिक्कत है या कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके बताइए, मैं मेरा यहाँ पे अपने स्कूल का आईडी खोल करके आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे कैसे चीज आप कर सकते हैं प्रैक्टिकली। तो अगर आपको कोई दिक्कत है तो कमेंट करके जरूर बताइए। आप अगर स्कूल प्रिंसिपल है, स्कूल मैनेजमेंट का है, कोई रोल है, या तो कोई खुद टीचर है, आपको करना पड़ता है ये सब, या तो कहीं ना कहीं आप करते हैं और कहीं फंसे हुए हैं, तो आप यहाँ कमेंट करके जरूर बताएं, इसको सॉल्व करेंगे। चलिए नेक्स्ट अपडेट यहाँ पे लेते हैं, वो है pariksha pe charcha. तो pariksha pe charcha यहाँ पे the program will be aired at seven P M on Wednesday the seventh April twenty twenty one. तो सेवंथ अप्रैल को यहाँ पे ऐड होने वाला है, ब्रॉडकास्ट होने वाला है टीवी के ऊपर। T V channels, digital media in Hindi and other major Indian languages. तो जो भी होगी टीवी चैनल, दूरदर्शन वाले या जो भी, तो उसके ऊपर ये ब्रॉडकास्ट किया जाएगा। You are requested to encourage maximum number of children of class six and above. तो यहां से क्लास सिक्स से लेकर के ऊपर के जो भी स्टूडेंट्स हैं उन सभी को देखने के लिए यहाँ पे आमंत्रित किया जाए या तो मोटिवेट किया जाए कि ये प्रोग्राम देखे। T V channels, digital media including education dot gov dot in and YouTube dot com, my government India, in channel का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां पर भी देख सकते हैं from seven P M onwards on seventh April. तो ये ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए अपने सोशल मीडिया ग्रुप में और वहां पे, और इस वीडियो को भी शेयर करिए ताकि जो लोग भी इसको देखना चाहते हैं वो समझ जाएंगे और फिर देख लेंगे। और वीडियो को लाइक करिए। चलिए लास्ट अपडेट यहाँ आज का लेते हैं, वो है UMANG app के रिलेटेड है। तो UMANG app यहाँ पे लॉन्च किया हुआ है, बहुत सारे लोग जानते हैं, बहुत सारे लोग नहीं जानते। तो अब यहाँ पे स्टूडेंट रिलेटेड और कुछ ऐसा जो सीबीएसई के रिलेटेड भी जो चीजें हैं वो भी यहाँ से आप एक्सेस कर पाएंगे। तो इस मोबाइल ऐप को अभी तक आपने इंस्टॉल नहीं किया है, डाउनलोड नहीं किया है, तो डाउनलोड कर लीजिए, इंस्टॉल कर दीजिए और इसको यूज करिए, ऐसा इनका कहना है। तो जो भी यहाँ पे जैसे लिखा है, तो जो भी टीचर्स है, जो भी स्टूडेंट्स है, जो भी प्रिंसिपल डाउनलोड कर सकते हैं मोबाइल ऐप और यूज कर सकते हैं। तो चलिए आज के अपडेट में बस इतना ही। ऐसे ही अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस करिए और मिलते हैं अगले किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, खत्म।